अगर आपका एक YouTube channel है और आप उसके लिंक को शेयर करते हैं दूसरे लोगों के साथ तो आपको एक बोरिंग सा लंबा चौड़ा यूआरएल मिलता है, लेकिन आप उस यूआरएल को कस्टमाइज़ करके अपनी मनपसंद का यूआरएल भी बना सकते हैं। इसको कहा जाता है custom URL. Custom URL के लिए आपके YouTube channel पर कम से कम 100 subscribers होने चाहिए, आपका चैनल कम से कम एक महीने पुराना होना चाहिए और आपके चैनल पर एक आइकन और Channel art होना चाहिए। अगर आप इन चारों कंडीशंस को कंप्लीट कर लेते हैं तो इसके बाद आप अपने चैनल का एक custom URL क्रिएट कर सकते हैं। सो आज के इस video में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे आप custom URL क्रिएट करेंगे, कैसे आप उसको डिलीट करेंगे और कैसे आप उसको चेंज करके एक नया custom URL भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अपने चैनल का एक custom URL बनाने के लिए आपको YouTube Studio में जाना होगा, जिसके लिए या तो आप यहां पर क्लिक करेंगे या फिर आप अपने प्रोफाइल में YouTube Studio पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने YouTube Studio आ जाएगा। यहां आपको Settings का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। Settings में आपको चैनल का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और चैनल में एडवांस सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको YouTube अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे, एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी। इसमें यहाँ सबसे नीचे एक ऑप्शन है Advanced Settings का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप custom URL के लिए एलिजिबल है या नहीं। जैसे कि हम एक custom URL के लिए एलिजिबल है क्योंकि हमारे चैनल पर 100 subscribers भी है, एक महीने से ज़्यादा पुराना भी है और साथ ही इस पर हमने अपना लोगो भी लगाया हुआ है और Channel art भी लगाया हुआ है। तो हमें जस्ट यहाँ क्लेम it here पर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर देखिए हमारे चैनल का यूआरएल ये हो जाएगा। अगर आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि इसमें हम लिख देते हैं ऑफिशियल। अगर यहाँ पर ये ग्रीन हो गया तो इसका मतलब ये अवेलेबल है और अगर ग्रीन नहीं होता है तो आपको चेंज करना होगा। इसके बाद आप यहाँ टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और change URL पर क्लिक करेंगे। आपके चैनल का यूआरएल ये हो जाएगा youtube dot com forward slash और जो भी कुछ आपने रखा है। इसके बाद आप कंफर्म चॉइस पर क्लिक करेंगे तो आपके YouTube channel का custom URL यहाँ पर चेंज हो जाएगा। इसके बाद आप अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे youtube dot com और उसके बाद आपको बस लिखना है जो भी आपने अपना custom URL रखा हुआ है और एंटर करेंगे तो आपके सामने आपका चैनल आ जाएगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप फिर से जाएंगे YouTube Studio में और नीचे Settings में और यहाँ पर चैनल, चैनल में Advanced Settings, नीचे स्क्रॉल करेंगे YouTube अकाउंट और YouTube अकाउंट में Advanced Settings. अब यहाँ पर देखिए ये custom URL है, इसको चेंज करने के लिए पहले आपको डिलीट करना होगा, जिसके लिए आप जाएंगे अपने गूगल प्रोफाइल में, जिसके लिए आप यहाँ मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद यहाँ पर्सनल इंफॉर्मेशन पर आप क्लिक करेंगे। नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गो टू अबाउट मी, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आप नीचे देखेंगे कि यहाँ पर एक custom URL दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपको रिमूव पर क्लिक कर देना है इसको डिलीट करने के लिए, और यहाँ आप रिमूव पर क्लिक कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। इसके बाद आपको बस YouTube Studio में जाना है और वहीं पर आपको जाना है Settings में चैनल Advanced Settings, नीचे स्क्रॉल करेंगे YouTube अकाउंट और यहाँ Advanced Settings में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से वही आ गया है, you are eligible for a custom URL, claim it here, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप फिर से एक custom URL ले सकते हैं। या तो आप वही ले सकते हैं जो आपने डिलीट किया था, या फिर आप यहाँ सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे और यहाँ पर आप कुछ भी ऐड करेंगे। इसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और चेंज कर देंगे। आपके सामने आपका custom URL आ जाएगा, आपको कंफर्म कर देना है और ये कंफर्म हो जाएगा।
सो I hope कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।